नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल different moods में एक बार फिर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे Senior Citizen Savings Scheme की। हालांकि इस टॉपिक पर हम पहले एक वीडियो बना चुके हैं, लेकिन उस समय से लेकर अब तक थोड़े-थोड़े कुछ बदलाव हुए हैं जिसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे और नए इंटरेस्ट रेट के बारे में जानेंगे। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, Senior Citizen Savings Scheme, जैसे कि नाम से जाहिर होता है कि एक्सक्लूसिवली फॉर Senior Citizens है। 60 साल से ऊपर की उम्र का हर इंसान जो कि भारतीय नागरिक हो वो इसके अंदर इन्वेस्ट कर सकता है। किसी भी एच यू एफ को, फर्म को, चाहे वो प्राइवेट हो, पब्लिक सेक्टर की हो, कोई भी हो, या फिर N R I, H U F, किसी को भी इसके अंदर इन्वेस्ट करने की परमिशन नहीं है। सिर्फ इंडियन इंडिविजुअल इसके अंदर इन्वेस्ट कर सकता है। Senior Citizen Savings Scheme के अंदर खास बात यह है कि ये आपको एक गारंटेड रिटर्न देती है। हर तीन महीने के बाद यानी क्वार्टरली आपके सेविंग अकाउंट के अंदर आपका ब्याज ट्रांसफर कर दिया जाता है। दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है कि आप ब्याज को ना लेंगे और कम्युलेटिव इंटरेस्ट आपको मिलेगा, ऐसा कोई ऑप्शन इसके अंदर नहीं होता। सिंपली तीन महीने के बाद अकाउंट में आपके आपका ब्याज ट्रांसफर कर दिया जाएगा। हंड्रेड परसेंट सेफ है क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ India इसकी गारंटी देती है। भारत के सभी पोस्ट ऑफिस की ब्रांचेस के अंदर आपको स्कीम मिलती है, सभी मेजर बैंक्स के अंदर स्कीम मिलती है। हालांकि कुछ बैंक्स कभी-कभी अपनी प्राइवेट स्कीम सेल करने के लिए हो सकता है आपको बोल दें कि उनके पास ये स्कीम नहीं है। हो सकता है सच हो, हो सकता है सच ना भी हो, लेकिन अगर Senior Citizen Savings Scheme इतना ही लिखा हुआ है तो वो स्कीम आपकी सरकारी स्कीम है, लेकिन अगर इसके आगे या पीछे कोई और किसी किस्म का शब्द लगाया गया है तो वो स्कीम बैंक की प्राइवेट स्कीम है, वो Senior Citizen Savings Scheme नहीं है। इस बात का ख्याल रखना बहुत जरूरी है। इस समय जो इसका ब्याज चल रहा है वो है सात पॉइंट चालीस परसेंट, सात दशमलव चालीस परसेंट। एक बार जब आपने इस रेट पर इन्वेस्ट कर दिया तो आने वाले पांच साल के लिए आपका इंटरेस्ट लॉक हो जाता है। आने वाले समय में इंटरेस्ट रेट बढ़े या घटे आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपको सात दशमलव चालीस के हिसाब से आपका ब्याज हर तीन महीने बाद आपके सेविंग अकाउंट में आता रहेगा। लेकिन अगर आप अगले क्वार्टर में इन्वेस्ट करते हैं तो हो सकता है रेट बढ़े या घटे, तो उस नए रेट के हिसाब से आपको उस अकाउंट का इंटरेस्ट मिलेगा। कौन-कौन लोग इसके अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं, ये हमने अभी जाना कि सिर्फ साठ साल से ऊपर की उम्र के लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन जो लोग पचपन साल से साठ साल की उम्र के बीच के हैं और वो रिटायर्ड हैं, उन्होंने VRS लिया यानी कि वॉलंटरी रिटायरमेंट स्कीम ली है या फिर रिटायर्ड फ्रॉम superannuation है, तब भी वो इसके अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं। और डिफेंस पर्सोनल के एम्प्लॉयज जो हैं, जो सिविलियन डिफेंस से ताल्लुक नहीं रखते हैं, अदर देन सिविलियन डिफेंस हैं, वो अगर पचास साल से ऊपर भी हैं और रिटायर हो रहे हैं तब भी वो इस स्कीम के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन दोनों ही केसेस में यानी रिटायरमेंट के केस में अगर आप इसके अंदर इन्वेस्ट कर रहे हैं तो शर्त यह रहेगी कि रिटायरमेंट डेट के बाद या फिर वो डेट जब आपको रिटायरमेंट के फंड्स मिले हैं, उसके बेनिफिट्स मिले हैं आपको, उस डेट के बाद एक महीने के अंदर अंदर आपको Senior Citizen Savings Scheme के अंदर इन्वेस्ट कर देना है, वरना उसके बाद आपको अपनी साठ साल की उम्र तक इंतजार करना होगा इसके अंदर इन्वेस्ट करने के लिए। दोस्तों, एक व्यक्ति Senior citizen saving scheme के अंदर मिनिमम हजार रुपए डिपॉजिट कर सकता है और मैक्सिमम पंद्रह लाख रुपए डिपॉजिट कर सकता है, और ये भी हजार रुपए के मल्टीपल्स के अंदर ही आपको डिपॉजिट करने हैं। जब हम कहते हैं मैक्सिमम पंद्रह लाख रुपए, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप एक से ज्यादा अकाउंट नहीं खोल सकते। अकाउंट, नंबर ऑफ अकाउंट आप एक, दो, तीन, चार कितने भी खोल सकते हैं, लेकिन सभी अकाउंट्स के अंदर टोटल डिपॉजिट आपका पंद्रह लाख रुपए से ज्यादा नहीं होना चाहिए। एक अकाउंट के अंदर एक ही बार डिपॉजिट होगा। फर्ज कीजिए अगर आपने आज दो लाख रुपए से senior citizen saving scheme का अकाउंट ओपन किया है, उसके बाद आप तीन लाख रुपए और डालना चाहते हैं, तो आप उसी अकाउंट के अंदर नहीं डाल पाएंगे, आपको एक नया अकाउंट उसके लिए खोलना होगा। Joint account अगर आप खोलना चाहते हैं तो ये पॉसिबिलिटी सिर्फ आपके स्पाउस के साथ है आपकी, यानी हस्बैंड की वाइफ के साथ Joint account हो सकता है, वाइफ का हस्बैंड के साथ Joint account हो सकता है, लेकिन कोई भी फैमिली मेंबर, कोई भी थर्ड पर्सन, किसी के साथ आप Joint account नहीं खोल सकते। Joint account खोलने के लिए जरूरी नहीं है कि एलिजिबल दोनों पर्सन हो, सिर्फ फर्स्ट नेम अगर एलिजिबल है, दूसरा पर्सन अगर उसकी उम्र पचास साल से कम भी है, साठ साल से कम है, वो किसी तरह से senior citizen saving scheme के लिए एलिजिबल नहीं है, तब भी वो सेकंड नेम बन सकता है, सेकंड अकाउंट होल्डर बन सकता है। लेकिन अकाउंट की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसकी सारी इंटरेस्ट अर्निंग, उसकी सारी टैक्स की रिस्पॉन्सिबिलिटीज, हर तरह से अकाउंट बिलोंग करता है सिर्फ फर्स्ट नेम के साथ। सेकंड नेम का रोल तभी शुरू होता है अगर फर्स्ट अकाउंट होल्डर की डेथ होती है। दोस्तों, लोगों के मन में उलझन रहती है कि क्या दोनों यानी कि हस्बैंड और वाइफ अलग अलग पंद्रह पंद्रह लाख रुपए इसमें डिपॉजिट कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं। हस्बैंड अलग से पंद्रह लाख और वाइफ अलग से अपने अकाउंट में, यानी एक अकाउंट ऐसा होगा जिसमें हस्बैंड का फर्स्ट नेम होगा, वाइफ का सेकंड नेम, दूसरा अकाउंट जिसमें वाइफ का फर्स्ट और हस्बैंड का सेकंड नेम होगा। दोनों अकाउंट्स के अंदर पंद्रह पंद्रह लाख रुपए डिपॉजिट किए जा सकते हैं। कोई भी और स्कीम हो दोस्तों, जैसे प्रधानमंत्री वय वंदना योजना है, पीपीएफ है, कोई भी और स्कीम है, कहीं भी आपने कितना भी इन्वेस्टमेंट किया हुआ है कोई फर्क नहीं पड़ता, फिर भी आप senior citizen saving scheme के अंदर अगर एलिजिबल हैं तो पंद्रह पंद्रह लाख रुपए डिपॉजिट कर सकते हैं। यानी एक हस्बैंड वाइफ टोटल तीस लाख रुपए senior citizen scheme में और तीस लाख रुपए प्रधानमंत्री वय वंदना योजना में इन्वेस्ट कर सकते हैं। टोटल ये साठ लाख रुपए अभी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। स्कीम की सबसे अच्छी बात यह है आपको रिटर्न्स इसकी ज्यादा कैसे मिल जाती हैं। जो सात पॉइंट चालीस परसेंट आपको ब्याज मिलता है, जो क्वार्टरली आपके सेविंग अकाउंट में ट्रांसफर होगा, उसे अगर आप एक रेकरिंग डिपॉजिट अकाउंट खोल देते हैं जो एक एक महीने बाद आपके डिपॉजिट जाएंगे, और उसका जो आज के दिन अगर पोस्ट ऑफिस की बात करें तो five point eight zero percent interest rate चल रहा है, तो वो जो कम्युलेटिव इफेक्ट्स आते हैं वो आपकी रकम को मल्टीप्लाई करने में बहुत बड़ा योगदान देते हैं। दोस्तों, पांच साल का लॉक इन है स्कीम का, लेकिन हो सकता है कि रुपयों की जरूरत आपको पांच साल से पहले भी पड़ जाए। तो ऐसी कंडीशन में अगर आप प्री मैच्योर करना चाहते हैं तो एक साल तक अकाउंट ओपनिंग से लेके एक साल तक आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है कि आप इसको प्री मैच्योर कर सकें। लेकिन लेकिन अगर अकाउंट ओपनिंग डेट की एक साल के बाद और दो साल से पहले आपको इस पैसे की जरूरत पड़ती है तो सिर्फ आपको डेढ़ परसेंट पेनल्टी पड़ेगी, यानी आपके प्रिंसिपल अमाउंट में से one point five zero percent काट कर बाकी अमाउंट आपको दे दिया जाएगा। और अगर अकाउंट ओपनिंग के दो साल बाद आप प्री मैच्योर की एप्लीकेशन देते हैं तो ये पेनल्टी सिर्फ वन परसेंट का रह जाता है। अकाउंट को आप ट्रांसफर कर सकते हैं, यानी कि एक बैंक से दूसरे बैंक में, एक बैंक से किसी पोस्ट ऑफिस में, पोस्ट ऑफिस से बैंक में, पोस्ट ऑफिस की किसी दूसरी ब्रांच में, हर तरह से अकाउंट ट्रांसफरेबल है। लेकिन एक इंडिविजुअल नेम से दूसरे इंडिविजुअल नेम को ना गिफ्ट किया जा सकता है, ना ट्रांसफर किया जा सकता है। सिर्फ in case of death of first account holder वो सेकंड अकाउंट होल्डर के नाम पर ट्रांसफर हो सकता है। अगर पहले अकाउंट होल्डर की डेथ होती है, पांच साल के अंदर किसी भी समय उसकी डेथ होती है, तो वो अकाउंट सेकंड नेम पर ट्रांसफर हो सकता है और सेकंड नेम चाहे तो उस अकाउंट को पांच साल तक कंटिन्यू रख सकता है और अगर ना चाहे तो वो अपने पैसे निकाल सकता है। उसी समय पूरे पैसे उसको ब्याज सहित मिल जाएंगे और कोई पेनल्टी नहीं ली जाएगी। लेकिन अगर सेकंड अकाउंट होल्डर उस अकाउंट को कंटिन्यू रखना चाहता है तो उसके लिए शर्त यह है कि उसके खुद के जो सेकंड होल्डर है उसका अपना जो senior citizen saving scheme account है, अगर उसमें मैक्सिमम पंद्रह लाख पहले से डिपॉजिट हैं, तब वो जो फर्स्ट पर्सन का अकाउंट है, जो डिसीज्ड पर्सन का अकाउंट है, उसको कंटिन्यू नहीं रख सकता। इन that case वो आपको बंद करना ही पड़ेगा। दोस्तों, पांच साल के बाद भी आप इस अकाउंट को एक्सटेंड कर सकते हैं, यानी पांच साल का आपका मैच्योरिटी पीरियड पूरा हो गया है, उसके बाद आप अकाउंट को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो तीन साल का एक्सटेंशन आपको और मिल सकता है। इन तीन सालों के लिए रेट पहले वाला लागू नहीं रहेगा। जो मैच्योरिटी डेट के दिन इंटरेस्ट रेट चल रहा होगा वो आने वाले तीन साल तक आपको मिलेगा। अकाउंट के एक्सटेंशन पीरियड के अंदर, यानी टोटल सातवें और आठवें साल के अंदर आप जिस वक्त चाहें बिना किसी कारण के, बिना किसी पेनल्टी के अकाउंट को बंद कर सकते हैं। दोस्तों, Income tax की अगर बात करें तो senior citizen savings scheme से मिलने वाला ब्याज हंड्रेड परसेंट टैक्सेबल है। ये आपकी टोटल इनकम के अंदर ऐड करके उसके ऊपर आपको Income tax लगाया जाता है, जो भी आपकी टैक्स ब्रैकेट होगी उसके हिसाब से। लेकिन इसमें डिपॉजिट अमाउंट जो आप देते हैं उसके अंदर आपको एटीसी का लाभ मिलता है अगर आप पुराने टैक्स सिस्टम के अंदर रिटर्न भर रहे हैं। अगर आप नए टैक्स सिस्टम के अंदर रिटर्न भरते हैं तो एटीसी का सवाल ही पैदा नहीं होता। दोस्तों, टीडीएस की क्लॉज भी इसके अंदर रहती है। अगर इंटरेस्ट रेट एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर पचास हजार रुपए क्रॉस कर जाता है, एक अकाउंट है आपका, दो अकाउंट है, तीन अकाउंट है, उन तीनों अकाउंट्स में टोटल इंटरेस्ट मिलने वाला है जो आपको एक फाइनेंशियल ईयर में, अगर वो अमाउंट पचास हजार रुपए से ज्यादा है तो साढ़े सात percent, seven point five zero percent आपका टीडीएस काटा जाएगा। पहले वो पचास हजार जो इंटरेस्ट की लिमिट है वो भी दस हजार थी और टीडीएस का रेट भी दस परसेंट था, लेकिन अब पचास हज़ार टीडीएस की काटने की लिमिट है और साढ़े सात परसेंट टीडीएस का रेट है। जीएसटी किसी भी तरह से इसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं है। सिंपली मैच्योरिटी के वक्त आपका प्रिंसिपल अमाउंट आपको वापस मिलता है, इंटरेस्ट तो आपको रेगुलर आपके सेविंग अकाउंट के अंदर ट्रांसफर हो ही रहा था। दोस्तों ये थी Senior Citizen Savings Scheme की वो जानकारी जो हमारे पास है। अगर आपके फिर भी कोई सवाल हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूला कीजिए। देखते रहे different moods. Thank you.